Please subscribe, press the bell icon. Hello friends, Bunai sweater design channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, लेडीज़ की जो एक्सल साइज़ की फुल कोटी मैं अपने चैनल पर बनाकर बता रही हूँ, तो आज इसका ये पार्ट नंबर थ्री है और इस पार्ट में हम Left पार्ट को बनाना सीखेंगे। तो यहाँ पर मैंने सत्तर फंदे डाल लिए हैं और जिस तरह से मैं इसमें बटन पट्टी और इस Border को एडजस्ट करूँगी उसी तरह से आपको राइट पार्ट में एडजस्ट कर लेना है। पिछले वीडियो में हमने इस Border को सीख लिया है। ये बीस के मल्टीपल में फंदे लेकर एक फंदा एक्स्ट्रा रखना होता है और ये जो डिज़ाइन है वो एडजस्ट हो जाता है। तो ये बैक पार्ट मैंने इस तरह से बनाकर कंप्लीट कर लिया है। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने फ्रंट पार्ट का राइट पार्ट भी इस तरह से बनाकर कंप्लीट कर लिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आप राइट पार्ट में थोड़ा सा देख लीजिएगा जिस तरह से मैंने इन फंदों को एडजस्ट किया हुआ है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से आप कुछ फंदे डालेंगे जब इस पार्ट में बुनेंगे राइट पार्ट को। तो यहाँ पर देखिए इस साइड से हम बुनना शुरू करेंगे। तो यहाँ पर देखिए नाइन फंदे की मैंने ये बटन पट्टी रखी है। तो इस तरह से आप पहले एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा, या आप कोई दूसरा Border बनाना चाहते हैं तो वो बना लीजिएगा। यहाँ पर मैंने एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा बनाया है। तो यहाँ पर मैंने नाइन फंदे की बटन पट्टी रखी हुई। तो इस साइड में मैंने नाइन फंदे बुनने के बाद में इस डिज़ाइन को ये Border बनाना शुरू किया है। तो यहाँ पर इस पार्ट में देखिएगा, पहले Border बनेगा, इसके बाद में बटन पट्टी बनेगी। तो यहाँ पर आसान है, राइट पार्ट में पहले Border बना लीजिएगा बटन पट्टी वाला और इसके बाद में ये डिज़ाइन बनेगा। और इस बटन पट्टी और Border को किस तरह से एडजस्ट करना है इस वीडियो में हम सीखेंगे। नाइन फंदे की हम बटन पट्टी रखेंगे, मार्क लगा लिया है यहाँ पर। और यहाँ पर बीस के मल्टीपल में फंदे लेकर एक फंदा हमने एक्स्ट्रा रखा है। तो यहाँ पर हमारे इकसठ फंदे यानी सिक्सटी वन फंदे इस साइड में हैं, प्लस नाइन फंदे हमारे बटन पट्टी के हैं। तो यहाँ पर सत्तर फंदे यानी सेवेंटी फंदे हमने डाल लिए हैं सिलाई में। तो आज की इस वीडियो में Left पार्ट में बटन पट्टी किस तरह से एडजस्ट करेंगे, इस Border को किस तरह से एडजस्ट करना है और प्लस मैं इसमें आपको बटन होल कट करना बताऊंगी। देखिए फ्रेंड्स, राइट पार्ट में बटन पट्टी इस साइड में रहेगी और Left पार्ट में बटन पट्टी इस साइड में रहेगी। तो ये जो बटन पट्टी है ये बटन पट्टी के ऊपर इस तरह से आ जाएगी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी पहली सिलाई है। पहला फंदा हम उल्टा बनाएंगे अपनी साइड को, धागा बैक करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे। इस तरह से धागा अपनी साइड लाएंगे, दो फंदा उल्टे बनाएंगे, एक, दो। दो फंदे उल्टे बनाने के बाद में धागा बैक करेंगे। अब यहाँ पर हम बबल बनाएंगे। ये जिस तरह से डिज़ाइन में बने हुए हैं इसी तरह से बनाएंगे। एक ही फंदे में हम छः फंदे निकालेंगे। तो देखिए एक, इस धागे को हमें छोड़ना नहीं है, धागा अपनी साइड लाएंगे। इन फंदों को लूज़ लीजिएगा। देखिए इस तरह से मैंने ढीले कर लिए हैं। दो, तीन, चार, पाँच और अपनी साइड लाते हुए छः फंदा हमने यहाँ पर बना लिए हैं। अब इन फंदों को हम इस तरह से रॉन्ग साइड में ले जाएंगे, सिलाई को इस तरह से पलट लेंगे। अब इन फंदों का हमें छः फंदे का एक फंदा करना है। तो ये जो दो फंदे हमने उल्टे बनाए हैं ये अलग कर लेंगे। यहाँ पर ये छः फंदे काउंट कर लीजिएगा और इन फंदों को हम छः फंदे का एक फंदा करेंगे। देखिए इस तरह से छः फंदे का हमने एक फंदा कर लेना है। इस तरह से हमने छः फंदे का एक फंदा कर लिया। इस फंदे को हमें फिर से इस सिलाई में लेकर आना है और इस तरह से धागा बैक करेंगे। अब यहाँ पर हम दो फंदा उल्टा बनाएंगे, एक, दो। धागा बैक करते हुए फिर से इस बबल को बनाना है। तो देखिए एक, दो, धागा बैक करते जाएंगे, तीन, चार, पाँच, छः। इस तरह से हमने छः फंदा बना लिए हैं। अब फिर से इस सिलाई को पलट लेंगे, धागा इस साइड में लेकर आएंगे, रॉन्ग साइड में। ये जो दो फंदे उल्टे बनाए हैं इन्हें हम इस साइड में करेंगे और जो ये छः फंदे हैं इन छः फंदे का हम एक फंदा बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब इन छः फंदे का हम एक फंदा इस तरह से बना लेंगे और इस तरह से इस फंदे को हम फिर से इस सिलाई में लेंगे, धागा बैक करेंगे, अपनी साइड को सीधी की साइड में लाएंगे। अब दो फंदे उल्टा बनाएंगे, एक, दो। दो फंदे उल्टे बनाने के बाद में फिर से यहाँ पर बबल बनाएंगे। इसी तरह से रिपीट करते हुए देखिए दो फंदे उल्टे बनाएंगे, फिर बबल बनाएंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, फिर बबल बनाएंगे। तो यहाँ पर मैं पांच बबल बना लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने पाँच बबल बना लिए हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो यहाँ पर मैंने दो फंदे उल्टे बनाए, एक बबल बनाया, दो फंदा उल्टा, एक बबल, दो फंदा उल्टा, एक बबल, दो फंदा उल्टा, एक बबल। अब यहाँ पर देखिए धागा अपनी साइड लाएँगे, दो फंदे उल्टे बनाएँगे, एक, दो। बबल बनाने के बाद दो फंदा उल्टा बना लिए, धागा बैक करेंगे, तीन फंदे सीधे बनाएँगे, एक, दो, तीन, धागा अपनी साइड। अब यहाँ से हम दूसरा डिज़ाइन शुरू करेंगे, दो फंदे उल्टे, धागा बैक करेंगे, यहाँ पर हम बबल बनाएँगे। तो देखिए जो ये पहला बबल बनाया है, यहाँ से लेकर यहाँ तक का हमें फिर से रिपीट करना है। तो देखिए एक धागा अपनी साइड, दो, तीन, चार, पाँच, धागा अपनी साइड, छः। एक फंदे में हमने छः फंदे बना लिए हैं। इस तरह से सिलाई को पलटेंगे, धागा अपनी साइड को लाएँगे। अब इन छः फंदे का हम एक फंदा कर लेंगे। देखिए इस तरह से। अब इस फंदे को हम इसी सिलाई में लेकर आएँगे, धागा अपनी साइड कर लेंगे, दो फंदा उल्टा बनाएँगे, एक, दो। फिर से यहाँ पर अब हम चार बबल बना लेंगे, एक बबल बनाएँगे, दो उल्टे, एक बबल, दो फंदा उल्टा, एक बबल। इसी तरह से हम जिस तरह से यहाँ पर पांच बबल बनाए हैं, यहाँ पर भी हम पांच बबल बना लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, फिर से हमने पांच बबल बना लिए हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच। दो फंदे बीच में उल्टे का गैप देते हुए पांच बबल हमने बनाकर तैयार कर लिए हैं, यानी दो फंदे हमने बीच में उल्टे बनाए हुए हैं। अब देखिए धागा हम अपनी साइड में लाएंगे, दो फंदा उल्टा बनाएंगे, एक, दो, धागा बैक करेंगे, तीन फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, धागा अपनी साइड लाएंगे, दो फंदा उल्टा बनाएंगे, एक, दो, धागा बैक करेंगे। अब फिर से यहाँ पर हम बबल बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। इस धागे को और सिलाई को पलटते हुए छः फंदे का हम एक फंदा कर लेंगे और इसी तरह से फिर से हम चार बबल और बना लेते हैं। ये एक बबल हमारा बन चुका है और इसी तरह से हम चार बबल और बना लेंगे। दो फंदे हम उल्टा बनाते जाएँगे और बबल को बनाकर कंप्लीट करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने फिर से पांच बबल बनाकर कंप्लीट कर लिए हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। दो दो फंदे हमारे उल्टा बने हुए हैं बीच में और इस तरह से हमें इसे बनाकर कंप्लीट कर लिया है। धागा अपनी साइड लाएंगे, दो फंदा उल्टा बनाएंगे, एक और ये दो। धागा बैक करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे इस तरह से। अब यहाँ पर क्या है, एक फंदा हमारा उल्टा बनेगा, लास्ट का जो होगा। यहाँ पर मैंने उल्टा बनाया हुआ है, लेकिन यहाँ पर देखिएगा फ्रेंड्स, ये एक फंदा हमारा इस साइड का ये जो बचा हुआ है और ये नाइन फंदे हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। नाइन फंदे हमारे इस साइड में बटन पट्टी के हैं और एक फंदा हमारा यहाँ पर उल्टा बनेगा। तो यहाँ पर हमें बटन पट्टी का जो पहला फंदा है उसे हमें उल्टा बनाना है और इस फंदे को भी हमें उल्टा बनाना है। इन दोनों फंदों को हम मिलाएंगे। यहाँ पर दो फंदे हम उल्टे नहीं बना सकते हैं, इसलिए हम एक फंदा उल्टा बनाएंगे। तो ये दो फंदे का हमने एक फंदा कर दिया है। तो यहाँ पर ये एडजस्ट हो गए हैं। धागा बैक करेंगे, सीधे फंदे को हम बैक साइड से सिलाई डालते हुए सीधा बुनेंगे। धागा अपनी साइड लाते हुए एक फंदा उल्टा, धागा बैक करेंगे, बैक साइड से सिलाई डालते हुए इस फंदे को हम सीधा बनाएंगे। धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा बैक करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, एक फंदा बैक साइड से सिलाई डालते हुए सीधा बना लेंगे। लास्ट में हमारा एक फंदा उल्टा आना चाहिए इस तरह से। तो ये हमारी बटन पट्टी और ये Border का डिज़ाइन एडजस्ट हो चुका है। अब यहाँ पर देखिए रॉन्ग साइड की सिलाई हम किस तरह से बुनेंगे। पहला फंदा जो है उसे हम इस तरह से उल्टा बनाएंगे, धागा अपनी साइड लाएंगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा। इस तरह से हम Border को बनाएंगे। Border के नाइन फंदे हम इसी तरह से बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से अगर आप चाहें तो मार्क लगा के रख सकते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। नौ फंदे हमारे जो बटन पट्टी के हैं Border के वो बन चुके हैं। धागा अपनी साइड लाएंगे, ये सभी फंदे जो मैंने ये वाला बबल वाला जो डिज़ाइन बनाया है Border का, इसे हमें रॉन्ग साइड में सभी सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बुननी है। तो मैं इसे बनाकर रॉन्ग साइड की सिलाई को कंप्लीट कर लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, रॉन्ग साइड की पूरी सिलाई हमने बनाकर कंप्लीट कर ली है। यहाँ पर मैं आपको एक सिलाई और बनाकर बताऊंगी इस Border की। और फ्रेंड्स, अगर आप इस Border को स्टेप बाय स्टेप सीखना चाहते हैं तो पिछली वीडियो में मैंने इस Border को स्टेप बाय स्टेप बताया हुआ है, तो प्लीज़ आप उस वीडियो को ज़रूर विज़िट कीजिएगा, तभी आप इस डिज़ाइन को पूरा बनाना सीख पाएंगे। आई बटन में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया है, आप वहां से क्लिक करके देख लीजिएगा। अब आते हैं राइट साइड की दूसरी सिलाई में। पहला फंदा हम उल्टा बनाएंगे, धागा इस तरह से बैक कर लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें एक जाली बनानी है, तो यहाँ पर धागा बैक करने के बाद में भी आप इस तरह से लपेट सकते हैं या इस तरह आप धागा रहने दीजिए और इस फंदे को सीधा बनाइएगा, तब भी आपका ये जो जाली का फंदा है वो बन जाएगा इस तरह से। अब धागा अपनी साइड लाते हुए दो फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, जो ये बबल वाला फंदा है इसे हम सीधा बनाएंगे। धागा अपनी साइड, दो फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड लाएंगे, एक फंदा यहाँ पर उल्टा बनाएंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे पांच बबल हैं, एक दो तीन चार पाँच। जो बीच वाला बबल है यहाँ पर हम इन फंदों को तीन फंदे का एक फंदा करेंगे। तो ये जो बबल वाला फंदा है बीच का, इस फंदे को हम इस फंदे के आगे लेकर आएंगे इस तरह से, और तीन फंदे का हम एक फंदा करेंगे। एक इस साइड का फंदा, एक बीच का फंदा और एक इस साइड का फंदा। इन तीन फंदों का हम एक फंदा करेंगे और जो फंदे हम यहाँ पर घटाएंगे वो फंदे हमारे यहाँ पर जाली से इस साइड में और इस साइड में बढ़ जाएंगे। तो धागा अपनी साइड करते हुए एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, दो फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड लाते हुए दो फंदे उल्टे बनाएंगे। अब देखिएगा फ्रेंड्स, धागा बैक करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागा अपनी साइड लाएंगे। इस फंदे में हम जो ये तीन फंदे हमने सीधे बनाए थे, बीच वाले फंदे में हम जाली बनाएंगे इस तरह से। फिर से धागा अपनी साइड और इस फंदे को सीधा बनाएंगे। तो यहाँ पर हमारी दो जाली बन चुकी हैं। धागा अपनी साइड लाएंगे, दो फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा। अब यहाँ से लेकर, देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक के जो फंदे हैं वो हमें पूरी सिलाई में रिपीट कर लेने हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इन्हीं फंदों को रिपीट करते हुए हमने इस सिलाई को कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पर देखिए ये वाला फंदा हमने जो बबल का फंदा है इसे हमने सीधा बनाया है, धागा अपनी साइड लाएंगे, दो फंदा उल्टा बनाएंगे। जो ये सीधा फंदा है इस फंदे को हम सीधा इस तरह से बुन लेंगे। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये जो बटन पट्टी के फंदे हैं इन फंदों में से ये उल्टा फंदा है, तो देखिए धागा अपनी साइड लाएंगे, एक बार हम इस तरह से सिलाई में लपेट लेंगे और इस फंदे को उल्टा बनाएंगे, धागा बैक करेंगे। बटन पट्टी के फंदों को हम सीधे फंदे पर सीधा फंदा, उल्टे फंदे पर उल्टा फंदा बना लेंगे। सीधे फंदे को हमें बैक साइड से सिलाई डालते हुए देखिए इस तरह से सिलाई डालेंगे और इस फंदे को सीधा बना लेंगे। उल्टे फंदे को उल्टा बनाएंगे, धागा बैक करेंगे, बैक साइड से सिलाई डालते हुए ये फंदा हम सीधा बुन लेंगे। अब इस सिलाई को हमने पूरा कंप्लीट कर लिया है। लास्ट का फंदा हमारा उल्टा आएगा। अब देखिए सीधे फंदे पर सीधा फंदा, उल्टे फंदे पर उल्टा फंदा, ये बटन पट्टी के फंदे हम हर बार दोनों साइड से एक जैसे बुनेंगे, सीधे पर सीधा, उल्टे पर उल्टा। और रॉन्ग साइड में ये पूरी सिलाई हमें उल्टी बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। तो फ्रेंड्स ये Border मैंने एडजस्ट करना बता दिया है, बटन पट्टी भी हमने एडजस्ट कर ली है। अब हम इसमें बटन होल कट करेंगे। तो बटन होल हम ये Border बनाने के बाद में यहाँ पर बनाएंगे। तो ये Border बनाकर मैं कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं आपको बटन होल कट करना बताऊंगी। और फ्रेंड्स देखिए जिस तरह से मैंने इसमें डिज़ाइन को एडजस्ट किया है, सेम आपको राइट पार्ट में एडजस्ट कर लेना है। इन दोनों पार्ट में अंतर सिर्फ इतना है कि इसमें जो राइट पार्ट बनेगा यहाँ पर पहले बटन पट्टी बनेगी और जो Left पार्ट है इसमें बटन पट्टी बाद में बनेगी। पहले ये डिज़ाइन एडजस्ट होगा, इसके बाद में ये बटन पट्टी एडजस्ट होगी। तो ये बटन पट्टी हमारी इस तरह से बटन पट्टी के ऊपर बटन होल वाली बटन पट्टी आएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, राइट साइड की टेन सिलाई में हमारा ये Border बनकर कंप्लीट हो चुका है। दोनों साइड में हमने ट्वेंटी सिलाई बनाई हुई हैं और ये Border हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम यहाँ पर बटन होल कट करेंगे। तो बटन होल कट करने के लिए पहले हम फ्रंट पार्ट के राइट पार्ट को देखेंगे और यहाँ पर हम एक निश्चित दूरी पर मार्क लगा लेंगे इस तरह से।
और तब हम इसमें बटन होल कट करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने ये मार्क लगाकर कंप्लीट कर लिए हैं। अब यहाँ पर हमें इस पार्ट में दो सिलाई और निकाल लेनी है Border के ऊपर। इसके बाद में हम इस मार्क के हिसाब से चौबीस चौबीस सिलाई के बीच में यहाँ पर हम बटन होल को कट करेंगे। तो यहाँ पर मैं सीधी और उल्टी सिलाई को बनाकर कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। अब यहाँ पर ये Border कंप्लीट हो चुका है, तो ये सीधी सीधी सिलाई हमें बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस Border के ऊपर हमने चार सिलाई बनाकर कंप्लीट कर ली हैं। ये पांचवी सिलाई है जिसे हमने सीधा सीधा बनाते हुए कंप्लीट कर लिया है। अगर आपका यहाँ पर डिज़ाइन है तो डिज़ाइन बनाते हुए यहाँ पर कंप्लीट कर लीजिएगा। अब यहाँ पर हम बटन पट्टी के पास में आ चुके हैं, तो यहाँ पर हम बटन होल को कट करेंगे। तो देखिए नाइन फंदे की हमारी बटन पट्टी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। तो यहाँ पर चार फंदे इस साइड में छोड़ेंगे, चार इस साइड में छोड़ेंगे, पांचवें फंदे में हम बटन होल को कट करेंगे। तो ये देखिएगा, धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे, बैक साइड से सिलाई डालते हुए फंदा सीधा बनाएंगे, एक धागा, एक फंदा उल्टा, एक सीधा। यहाँ पर चार फंदे हमने बुन लिए हैं और चार फंदे हम इस साइड में छोड़ेंगे तो पांचवा जो फंदा है इसमें हम बटन होल को कट करेंगे। तो देखिए धागा हम अपनी साइड में लाएंगे, एक, और यहाँ पर एक बार हमने इस तरह से लपेट लिया है। अब ये देखिए एक फंदा ये उल्टा है और ये वाला फंदा सीधा है, तो इस फंदे को हम इस तरह से सीधा बुनेंगे। तो यहाँ पर हमारे दो बार सिलाई में धागा लपट जाएगा। देखिए यहाँ पर एक बार हमने धागा लपेट लिया और एक बार हमने इस साइड से सीधा फंदा बुन दिया। तो यहाँ पर दो बार फंदा हमने लपेट लिया है, एक और ये दो, और इस फंदे को हमने सीधा बना लिया है। धागा अपनी साइड करते हुए एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा। अब यह देखिएगा फ्रेंड्स, जो फंदा जिस तरीके का है उसी तरह से बुनते हुए चलेंगे। पहला फंदा हमने सीधा बुना, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा। अब देखिए फ्रेंड्स, ये वाला जो फंदा है इसे हमें सीधा बनाना है। तो ये वाला फंदा हमने उल्टा बना लिया है, धागा बैक करेंगे, इस फंदे को हम इस तरह से फंदा छुड़ा लेंगे और इसे हम सीधा बुनेंगे इस तरह से। धागा अपनी साइड लाते हुए इस फंदे को हम उल्टा बनाएंगे, इस फंदे को सीधा बनाते हुए ये बटन पट्टी हमारी सेम उसी तरह से बनना फिर से शुरू हो जाएगी। अब इस पूरी सिलाई को हम उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, रॉन्ग साइड की सिलाई को कंप्लीट करने के बाद में राइट साइड की पूरी सिलाई हमने बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब जिस तरह से बटन पट्टी हमारी पहले बन रही थी उसी तरह से बनेगी। पहला फंदा हम उल्टा बनाएंगे, दूसरे फंदे को बैक साइड से सिलाई डालते हुए सीधा बनाएंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा बैक करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमने बटन होल को कट किया है तो धागा अपनी साइड लाएंगे और इस तरह से इस फंदे को उल्टा बना लेंगे। एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। और यहाँ पर हमारा बटन होल पूरा कंप्लीट हो चुका है। इसी तरह से आपको निश्चित दूरी पर जितनी भी आपकी कोटी की लंबाई है उसी हिसाब से आप मार्क लगा लीजिएगा और इस तरह से बटन होल कट करके कंप्लीट कर लीजिएगा। अब हमें इसे सीधा सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है तो मैं कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं आपको
अगले वीडियो में आर्म होल की घटाई और नेक की घटाई करना बताऊंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।